नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? मुझे उम्मीद है आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जो P नाम वाले जातक हैं, जैसे किन्हीं का नाम पूजा होगा, किन्हीं का नाम पंकज होगा, तो जो P नाम वाले जातक हैं इनका आने वाला वर्ष यानी कि 2023 इनके लिए कैसा रहेगा, आने वाले वर्ष में इनके जीवन में क्या-क्या बदलाव होगा, सारी बातों को हम लोग जानने वाले हैं। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए। वीडियो के लास्ट में आपके आने वाले समय का एक अनोखा टोटका है, तो आप उसे भी सुने और आजमाएं, तो आपका आने वाला वर्ष बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार हो जाएगा। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, सबसे पहले हम लोग जानने वाले हैं आपके सेहत के बारे में, आपके स्वास्थ्य के बारे में। तो सेहत के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला वक्त है वो आपके लिए एवरेज होगा। साल के शुरुआत में आपका सेहत बेहतर होगा। साल के शुरुआत में आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा और वर्ष के शुरुआत में आपके स्वास्थ्य के मामलों में कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। परंतु इसके बाद का जो वक्त है वो आपके लिए बेहतर नहीं रहेगा, क्योंकि साल के शुरुआत के बाद राहु देवता आपके अष्टम भाव में होंगे और राहु देवता के अष्टम भाव में होने से आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। राहु देवता के यहाँ होने से आपके सेहत के मामलों में उतार चढ़ाव का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। परंतु 17 जनवरी के बाद भगवान शनि जो है वो आपके कुंडली के छठे घर में आने वाले हैं और भगवान शनि के छठे घर में आने से आपको फायदा होगा और आपके सेहत में जो परेशानी था, जो समस्या था, वो कहीं ना कहीं कम होगा। परंतु वर्ष के अंत में फिर आपका स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। लेकिन कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो 2023 में आपके सेहत के मामलों में आपका पैसा बहुत ज़्यादा खर्च होने वाला है। मित्रों, इसके बाद है आपका दाम्पत्य जीवन। तो दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला वर्ष है वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। 2023 में आपके जीवन साथी के साथ में आपका संबंध कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कमज़ोर होगा, परंतु वर्ष के शुरुआत में आपका दाम्पत्य जीवन बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। वर्ष के शुरुआत में सभी ग्रह का सपोर्ट आपको मिलेगा और आपके दाम्पत्य जीवन में कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जो अब तक कुंवारे होंगे, यानी कि अविवाहित होंगे। तो आने वाले वर्ष में विवाह की संभावना बहुत ज़्यादा है। विवाह का योग आपके कुंडली में अवश्य बनेगा और संभावना है कि आपकी शादी हो सकती है।
मित्रों, इसके बाद बात करते हैं आपके कामकाज, आपके व्यापार के बारे में। तो कामकाज के दृष्टिकोण से आने वाले वर्ष में आपको सावधान होना होगा। अपने कामकाज में आपको लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करना है। आप जो भी काम करें उस काम को करने से पहले आप उसके बारे में सारी बातों को पता कर लें। वर्ष के शुरुआत में आपका कामकाज बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। साल के शुरुआत में आपके कामकाज में आपको मुनाफा होगा और परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी, परंतु वर्ष के मध्य के बाद का जो समय रहेगा वो आपके कामकाज के दृष्टिकोण से आपके लिए ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। वर्ष के लास्ट में आपको परेशानी का सामना अवश्य करना पड़ेगा। मित्रों, अगर आपके धन संपत्ति की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से भी आपका जो वक्त है वो ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। आने वाले वर्ष में आप पैसे बहुत ज़्यादा कमाने वाले हैं। पैसों के कमाई में कहीं कोई परेशानी नहीं है, परंतु पैसों को बचाने में आपको समस्या का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा, क्योंकि 2023 में आपकी फिजूल खर्ची कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और फिजूल खर्ची बढ़ने से आप जो पैसे कमाएंगे आप वो कहीं ना कहीं खर्च कर देंगे और इस कारण से आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो यही था आपके आने वाले वर्ष का राशिफल। और अब जानते हैं कि आने वाले वर्ष में आपको उपाय क्या करना होगा। तो उपाय बहुत ज़्यादा आसान है। आपको बुधवार के दिन भगवान विष्णु की पूजा करनी है। अपने पूजा पाठ से भगवान विष्णु को आपको खुश करना है। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आपका जो आने वाला वर्ष है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार हो जाएगा और कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। मित्रों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है सारी बातें क्लियर हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा, साथ में Astro 4 you को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय हनुमान आप कमेंट कर दें और वीडियो हर जगह शेयर कर दें। तो हमारी और आपकी मुलाकात फिर एक नए वीडियो में होगी। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।